हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यूट्यूब एल्गोरिदम के ऊपर, जिसकी वजह से आपकी वीडियो वायरल होती है, जिसकी वजह से आपके व्यूज आते हैं, आपका चैनल ग्रो होता है। दोस्तों आपने बहुत सारी वीडियो देखी होगी टिप्स एंड ट्रिक्स से रिलेटेड, लेकिन आज आपको यह वीडियो जरूर देखनी चाहिए। यदि आप यह चीज़ें समझ लेते हैं तो आपके चैनल पर कोई टिप्स एंड ट्रिक्स काम करे या ना करे, यह चीज़ें ज़रूर काम करेंगी। दोस्तों जैसा कि आपको पता है, यूट्यूब एल्गोरिदम को सभी नहीं समझ सकते हैं या कोई नहीं समझ सकता, ऐसा कह सकते हैं, लेकिन कुछ बातें ऐसी हैं जो हमेशा लागू होती हैं यूट्यूब एल्गोरिदम के ऊपर। तो आज इस वीडियो हम आपको वही बताने वाले हैं। यदि आप इस वीडियो को देख लेते हैं तो आपको यह चीज़ें हमेशा काम करेंगी। यदि आपके व्यूज नहीं आ रहे हैं तो आप इन चीज़ों को ज़रूर देखना, जिससे आपके चैनल पर यह हमेशा काम करेगी और यह हमेशा काम करती रहेंगी, चाहे जितना बदलाव यूट्यूब में आ जाए। दोस्तों यदि आप हमारे चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लें, जिससे हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों जैसा कि हमें पता है, हर यूट्यूबर की हर वीडियो वायरल नहीं होती है, लेकिन कोई कोई वीडियो वायरल हो जाती है। लेकिन दोस्तों ऐसा भी नहीं है जिसके पास सब्सक्राइबर हैं उसकी वीडियो वायरल हो या उसकी वीडियो को लोग देखें ही। तो ऐसा क्या होता है कि उनकी वीडियो को नहीं देखा जाता है, या ऐसा क्या होता है कि किसी की वीडियो देखी जाती है, किसी की वीडियो नहीं देखी जाती है। तो इसी के बारे में आज मैं आपको क्लियर में बात करने वाला हूं। तो चलिए पहले पॉइंट की ओर बात करते हैं। तो ध्यान से दोस्तों आपको यह चीज़ें समझना है। यदि आप इस चीज़ों को समझ लेते हैं तो आपको यूट्यूब के बारे में सब कुछ समझ आ जाएगा। दोस्तों पहला होता है थंबनेल। जब हम किसी की वीडियो देखते हैं तो सबसे पहले थंबनेल को देखते हैं। थंबनेल अगर अट्रैक्टिव होता है, हम उस थंबनेल पर क्लिक करवा लेते हैं अपने व्यूअर से, तो वह वीडियो में आता है। और दूसरी पॉइंट होती है आपका टाइटल। थंबनेल और टाइटल सबसे मेन होता है। तो यहाँ पे पहला आपको ध्यान देना है, थंबनेल के ऊपर आपको थंबनेल अट्रैक्टिव बनाए, थंबनेल पे कुछ ऐसा लिखना है कि जो आपका व्यूअर है क्लिक करे, चाहे जैसे क्लिक करे वह करे। तो ऐसा आपको कुछ लिखना है, ऐसा थंबनेल बनाना है। थंबनेल को पहले आपने समझ लिया। अब बात करते हैं टाइटल में। टाइटल को भी आप थंबनेल के जितना ही काम करना होगा। वीडियो में कम काम करते हैं, लेकिन आपको थंबनेल और टाइटल पे ज़्यादा काम करना होगा, क्योंकि इन्हीं दो की वजह से आपके वीडियो पर क्लिक आता है। यदि आपकी वीडियो कितनी भी अच्छी हो, क्लिक ही नहीं आएगा तो उसका कोई मतलब नहीं है यूट्यूब पर, उस पर व्यूज़ ही नहीं आएगा। इसलिए आपको अपने वीडियो से ज़्यादा इस पर काम करना है। दोस्तों ये मैं नहीं कह रहा हूँ कि आपको वीडियो पर काम ही नहीं करना है, वीडियो को अच्छा बनाना है, लेकिन यहाँ अगर आप ध्यान नहीं देंगे तो आपकी वीडियो को कोई नहीं देखने वाला, चाहे जितनी आप अच्छी वीडियो बना ले। यहाँ पे हमने बात किया कि यूजर को अपने वीडियो पर क्लिक कैसे कराएं। यहाँ पे हमने क्लिक करा लिया कैसे भी करके। तो अब बात आती है वीडियो को पूरा वॉच कराने की। दोस्तों हाँ, सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि आपको वीडियो को पूरा वॉच कराना है अपने यूजर से। तो वह आप कैसे करा सकते हैं वह मैं अब अभी बताने वाला हूँ। दोस्तों जैसा कि पता है कि आपको ऑडियंस रिटेंशन सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है आपकी वीडियो का, किसी भी वीडियो को वायरल करने में।
ऑडियंस रिटेंशन का मतलब होता है आपकी वीडियो को फुल वॉच किया जाए। जितना ज़्यादा वीडियो का वॉच किया जाएगा उतना ही अच्छा आपका ऑडियंस रिटेंशन होगा। यदि आपका ऑडियंस रिटेंशन जितना हाई होगा उतना ही ज़्यादा यूट्यूब आपके वीडियो का इंप्रेशन भेजेगा। दोस्तों यहाँ पे बात कर लेते हैं अब आपका ऑडियंस रिटेंशन बढ़ेगा कैसे। दोस्तों अपने वीडियो में आपको यूजर को रोक कर रखना है, कुछ ऐसा सस्पेंस हमेशा क्रिएट करते रहना है जिससे अगले पल अगले पल उसे कुछ ना कुछ नया देखने को मिले और वह वीडियो को देखने के लिए रुका रहे। इस तरह से आप अपने वीडियो का ऑडियंस रिटेंशन बढ़ा सकते हैं। अब बात कर लेते हैं आपका इंप्रेशन कैसे बढ़ता है। दोस्तों यहाँ पे इंप्रेशन बढ़ने का सबसे बड़ा कारण होता है आपके वीडियो का जो है ऑडियंस रिटेंशन। जितना ज़्यादा ऑडियंस रिटेंशन आपका हाई होगा उतना ज़्यादा यूजर तक इंप्रेशन भेजा जाएगा, उतना ही ज़्यादा क्लिक आएगा। यहाँ पे हमने क्लियर कर लिया थंबनेल, क्लिक और ऑडियंस रिटेंशन का। दोस्तों अब लास्ट में बात कर लेते हैं डिस्क्रिप्शन और टैग के बारे में। दोस्तों बहुत सारे लोग डिस्क्रिप्शन नहीं डालते हैं अपनी वीडियो में, तो आपको यह गलती कभी नहीं करना है। दोस्तों अपने वीडियो में जितना अच्छा डिस्क्रिप्शन लिखेंगे, रिसर्च करके जितना अच्छा डिस्क्रिप्शन लिखेंगे, आप टाइ-, टाइटल को लगाएंगे, उतना ही ज़्यादा आपकी वीडियो रिकमेंड होगी, आपकी सर्च में जाएगी, इससे आपके व्यूज़ बढ़ने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। आपको हर वीडियो में ये करके रखना है जिससे आपके व्यूज़ कभी ना रुके। दोस्तों यदि हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो, तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।